अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं सनम नवाज़ और आप देख रहे हैं ई स्कूल चैनल। आज जो है हम नाइन्थ की बायोलॉजी के चैप्टर नंबर वन का जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है Cellular Organization। ठीक है, Cellular Organization में हम पढ़ेंगे पहले unicellular organization। कितनी होती हैं cellular organization? Unicellular organization, colonial organization and multicellular organization. ठीक है, unicellular, the word uni means one, means ये जो Unicellular Organization है या ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो बने हुए होंगे वन cell, क्या एक ही cell के बने हुए होंगे। और जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल के लिए जितने भी प्रोसेसेस की ज़रूरत होती है, फॉर एग्जांपल ब्रीथिंग है, डाइजेशन है, एक्सक्रीशन है, जितनी भी है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को सर्वाइवल के लिए जितनी भी प्रोसेसेस की ज़रूरत होती है वो Unicellular Organization में एक ही cell सारे काम परफॉर्म करता है। वो उन्हीं एक cell पे ही क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। सारे काम जितने भी होंगे लाइफ प्रोसेसेस, वो सारे काम जो हो रहे होंगे वो होंगे एक ही cell परफॉर्म कर रहा होगा। कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं? फॉर एग्जांपल bacteria है, ठीक है, या हम कहें कि Amoeba है, यूग्लीना है, पैरामीशियम है, ये सारे एग्जांपल्स हैं किसके? Unicellular organisms के। अब हम आते हैं Colonial Organization। Colonial Organization में क्या बनेंगी? Colonies बनेंगी। ठीक है, ऑर्गेनिज्म जो है वो colonies में रहेंगे, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मिल के रहेंगे, लेकिन वो वहाँ डिपेंडेंट नहीं होंगे, वो क्या होंगे? इंडिपेंडेंट होंगे। ठीक है, वो अपने लाइफ प्रोसेसेस को कंप्लीट करने के लिए या लाइफ प्रोसेसेस को करने के लिए बिल्कुल एक दूसरे पे ऊपर डिपेंड नहीं करेंगे, सारे काम वो खुद करेंगे। उनकी जस्ट यूँ कहें कि देखने के लिए ये colonies होंगी, बाकी ये अपना फंक्शन जो है वो खुद परफॉर्म करेंगे। कोई भी फंक्शन जो है वो आपस में जो है वो रिलेट नहीं करते। ठीक है, थर्ड जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है multicellular organization। Multi means which is made up of more than one, More than one. Unicellular जो ORGANIZATION है वो कौन से ऑर्गेनिजम्स होंगे? जो एक सेल से बने हुए होंगे। और जो MULTICELLULAR ORGANIZATION है वो मोर देन वन सेल से बने हुए होंगे, ठीक है। इसमें हम मिसाल जो आपकी बुक के मुताबिक अगर हम पढ़ते हैं तो मिसाल दो जो है वो Mustard Plant एंड फ्रॉग। हम ह्यूमन बीइंग, बहुत सारे प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ये सब किस में आ जाते हैं? MULTICELLULAR ORGANIZATION में, ठीक है। अब हम वन बाय वन एक एक का एग्जांपल्स पढ़ेंगे कि किस तरह जो है वो उनके, अ, फीचर्स हैं, किस तरह वो कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं। MULTICELLULAR ORGANISMS में हम देखते हैं जो एग्जांपल्स बुक में दी गई है वो है Mustard Plant की। Mustard Plant की ORGANIZATION क्या है? मल्टी सेलुलर है, ठीक है, यानी कि ये बहुत सारे cells का, मोर देन वन cells का बना हुआ है, ठीक है। ORGANIZATION more than one cells की है। और इनको जब बॉटनिकल नेम है, ठीक है, बॉटनिकल जो नेम है मस्टर्ड का वो है ब्रासिका कंपेस्ट्रिस। और जो लोकली जो है जिसे हम सरसों कहते हैं ना, लोकली जो है इसको क्या कहा जाता है? लोकल एरियाज में इसे सरसों कहा जाता है, ठीक है। और जो साइज़ है इस प्लांट की वो है not more than one to one point five metre, एक से डेढ़ मीटर तक की इसकी साइज़ होती है। अब हम अगर इसकी कल्टीवेशन देखते हैं तो ये प्लांट जो है वो कल्टीवेटेड किस मौसम में किया जाता है? कल्टीवेशन जो है इसकी विंटर सीज़न में होती है। किस में होती है? विंटर सीज़न में। ज़्यादातर जो है वो यूँ कहें कि mid of the September, mid of September to end of November, इन मौसम में जो है वो, इन मंथ में इनकी जो है वो कल्टीवेशन हो जाती है। अब अगर हम देखते हैं Mustard Plant का स्ट्रक्चर, तो स्ट्रक्चर जो है वो स्ट्रक्चरली ये कितने पार्ट्स रखता है? टू पार्ट्स रखता है। एक होता है वेजिटेटिव पार्ट्स, ठीक है, और दूसरा होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट। वेजिटेटिव पार्ट हम किसे कहते हैं या इसमें कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं? वेजिटेटिव पार्ट्स में आते हैं रूट्स, स्टेम एंड लीव्स।
ये आते हैं इनके वेजिटेटिव पार्ट्स में, ठीक है। और वेजिटेटिव पार्ट्स हम किन्हें कहते हैं? वो पार्ट्स जो इन्वॉल्व नहीं होते किसमें, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, बल्कि इनका डायरेक्टली ताल्लुक है किससे, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। कौन सी रिप्रोडक्शन में? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये काम लेते हैं। फॉर एग्जांपल कौन से अकसाम है वो? फॉर एग्जांपल बडिंग है, ग्राफ्टिंग है या कटिंग है, ठीक है। Mustard Plant जो है वो मल्टी सेल्यूलर है और ऑर्गेनाइजेशन अगर हम इसकी देखते हैं तो वो Multicellular Organization है। और बॉटनिकल नेम जो है वो उसका ब्रासिका कंपेस्ट्रिस है, जो लोकली सरसों के नाम से मशहूर है। और साइज़ जो है वो उसकी एक से डेढ़ मीटर तक होती है। कल्टीवेशन ज़्यादातर जो है वो ठंडे मौसम में की जाती है और जो मंथ्स हैं वो ज़्यादातर सितंबर का मिड होता है या एंड ऑफ द नवंबर, इन्हीं मंथ्स में जो है वो इनकी कल्टीवेशन होती है। स्ट्रक्चरली जो है वो Mustard Plant जो है वो टू पार्ट्स रखता है, that is vegetative parts and reproductive part. जो वेजिटेटिव पार्ट है वो क्या है? रूट, स्टेम्स एंड लीव्स हैं। और ये वेजिटेटिव पार्ट्स जो हैं वो कौन सी रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व होते हैं? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व होते हैं। कौन से वो टाइप्स हैं? फॉर एग्जांपल बडिंग है, ग्राफ्टिंग है या कटिंग है। अब हम पढ़ेंगे वेजिटेटिव पार्ट्स, तो ये रहे। अब हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्टिव पार्ट। स्ट्रक्चरली जो है वो दो पार्ट्स हैं, वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। अब रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में क्या आ जाते हैं? फ्लावर्स आ जाते हैं, जो कौन सी रिप्रोडक्शन में? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ठीक है। जो इन्वॉल्व होते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वो हैं फ्लावर्स, जो क्या प्रोड्यूस करते हैं? सीड प्रोड्यूस करते हैं। और जो फ्लावर्स होते हैं वो किस कलर के होते हैं? येलो कलर के होते हैं, ठीक है। ये है मस्टर्ड का स्ट्रक्चर। दो पार्ट्स होते हैं उसमें, एक होता है वेजिटेटिव पार्ट जो क्या रखता है? रूट, स्टेम एंड लीव्स रखते हैं। और दूसरा होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसमें मौजूद है फ्लावर, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मदद देता है और वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? सीड प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब अगर हम इनकी इंपॉर्टेंस देखते हैं Mustard Plant की, तो मस्टर्ड प्लांट्स के जो हैं वो फूड के तौर पे हम क्या इस्तेमाल करते हैं? लीव्स जो हैं वो मस्टर्ड प्लांट्स के जो लीव्स हैं वो हम फूड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। और जो सीड्स हैं वो हम ऑयल की एक्सट्रैक्शंस के लिए इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। जो लीव्स हैं वो हम फूड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और जो सीड हैं वो ऑयल की एक्सट्रैक्शन में इस्तेमाल होते हैं। और जो लीव्स हैं वो बहुत ज़्यादा इनके जो हैं हेल्दी लीव्स कहा जाता है, क्योंकि इनमें जो ग़िज़ाइयत मौजूद है बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इनमें मौजूद हैं। क्या मौजूद हैं? बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं। कौन कौन से वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं? वो हैं vitamin A, C and K. उसके अलावा इस, अ, प्लांट के जो है वो क्या फ़ायदे हैं न्यूट्रिटिव बेस पे, ये जो है वो, अ, आई मतलब नज़र के लिए बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि विटामिन ए है। उसके अलावा है, अ, हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। एंटी कैंसरिंग जो है वो एजेंट है। ये कौन सा एजेंट है? एंटी कैंसर एजेंट भी कहा जाता है। ये इस, अ, कैंसर से भी बचाता है। उसके अलावा इम्यून भी, इम्यून सिस्टम को भी ये बूस्टअप करता है, इम्यून सिस्टम को बूस्टअप करता है। ये थे, अ, ये थी इम्पोर्टेंस किसकी, Mustard Plant की, कि इसके जो है ना वो हम पत्ते जो हैं वो उनका साग भी बनता है, बहुत टेस्टी होता है। और सीड्स से जो है वो हम, अ, ऑयल की एक्सट्रैक्शंस होती है और ये बहुत हेल्दी होते हैं। ये इनके फ़वाइद हैं कि इनमें बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं, for example vitamin A, C and K, और वो आई और हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। एंटी कैंसरिक एजेंट हैं इनके लीव्स। उसके अलावा जो है वो इम्यून सिस्टम को भी ये बूस्टअप करते हैं। जो सेकंड एग्जांपल है Multicellular organism की एनिमल में, वो दी गई है बुक में फ्रॉग की। फ्रॉग जो है वो Multicellular organism है। इनकी जो Cellular organization है वो क्या है, मोर देन वन सेल की बनी हुई है, ठीक है। और फ्रॉग के जो हम अगर फीचर्स देखते हैं तो ये क्या है, मल्टी सेलुलर है। और ये कहाँ पाया जाता है, ज़्यादातर जो है वो पॉन्ड्स में, लोकल रीजन्स में पाया जाता है, पॉन्ड्स में, पूल्स में, स्टैगनेंट वाटर जो होता है, खड़ जो खड़ा हुआ पानी होता है उसमें भी ये पाए जाते हैं। ये इनका हैबिटाट है। इनके हैबिटाट क्या है कि ये खड़े हुए पानी में भी पाए जाते हैं या पूल्स, तालाब वगैरह इन सब में पाए जाते हैं। और ये एम्फीबियन है। कौन से जानवर हैं ये? एम्फीबियंस। एम्फी में, एम्फी मीन्स जो दो तरह की लाइफ गुजारता हो, यानी बोथ लाइफ गुजारते हो, कौन सी, पानी वाली और खुश्की वाली, ठीक है, पानी और टेरेस्ट्रियल। दैट्स वाई फ्रॉग को कौन सा एनिमल कहा जाता है, एम्फीबियंस। वो पानी में भी मिलते हैं और ज़मीन पे भी पाए जाते हैं। बॉडी जो है वो इनकी हेड एंड ट्रंक में डिवाइडेड होती है, हेड एंड ट्रंक में डिवाइडेड होती है, ठीक है। और इनमें वो तमाम सिस्टम्स होते हैं, जो भी सिस्टम्स हैं वो वेल डेवलप्ड सिस्टम्स हैं।
जो फ्रॉग के सिस्टम्स हैं वो कौन से हैं? वेल डेवलप्ड सिस्टम है। फॉर एग्जांपल डाइजेस्टिव सिस्टम है वो तो पर्टिकुलर ऑर्गन्स रखता है, mouth, then stomach, intestine, particular जो है वो ऑर्गन्स मौजूद हैं हर सिस्टम में। ये था सेकंड एग्जांपल multicellular organism का, दैट इज़ फ्रॉग। पहले हमने पढ़ा प्लांट का एग्जांपल दैट इज़ मस्टर्ड, और अब पढ़ा है फ्रॉग का example in the form of animal. अब हम पढ़ेंगे unicellular organisms की एग्जांपल्स जो बुक में दी गई हैं। वो दो एग्जांपल्स दी गई हैं, एक है Amoeba और दूसरी जो है वो यूनिसेलुलर है मगर कॉलोनियल जो फॉर्म में रहती है वो है Volvox. ठीक है, अभी हम Amoeba जो पढ़ते हैं, Amoeba क्या है? एक unicellular organism है। क्या है? Unicellular organism है। ठीक है, और जो हैबिटाट है यानी ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, हैबिटाट ये है कि ये पूल्स में भी पाए जाते हैं और मड में पाए जाते हैं। कौन सी मड? जो शैलो पॉन्ड्स की जो मड होती है उसमें पाए जाते हैं। उसके अलावा स्टैग्नेंट वाटर, ठीक है, ये है इसका हैबिटाट कि ये पूल्स में पाए जाते हैं और शैलो पॉन्ड्स की मड में पाए जाते हैं या स्टैग्नेंट वाटर में पाए जाते हैं। स्ट्रक्चर का अगर हम व्यू लेते हैं कि Amoeba का स्ट्रक्चर क्या है, तो स्ट्रक्चरली देखा जाए कि इनकी जो साइज़ है वो क्या है, साइज़ है पॉइंट टू फाइव मिलीमीटर और शेप जो है वो कौन सी है, इर्रेगुलर है, means it has no regular shape. इनकी कोई रेगुलर शेप नहीं होती, इर्रेगुलर शेप होती है। और सेल मेम्ब्रेन जो है वो सेल मेम्ब्रेन रखते हैं ये, वो क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है प्रोटोप्लाज्म को। उसके अलावा मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट में भी मूवमेंट में भी मदद देती है। स्ट्रक्चरली जो है वो सेल मेम्ब्रेन है और वैक्यूल्स मौजूद हैं, फूड वैक्यूल्स हैं, माइटोकॉन्ड्रिया हैं, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। और क्या-क्या मौजूद है? फूड वैक्यूल्स हैं इनमें, ठीक है, और न्यूक्लियस है, माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। स्ट्रक्चरली जो है वो सेल मेम्ब्रेन रखते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया है, फूड वैक्यूल्स हैं, न्यूक्लियस है, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। जो प्रोटोप्लाज्म जो है वो उसको सेल मेम्ब्रेन प्रोटेक्ट करती है और उसके अलावा जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी मूवमेंट में भी सेल मेम्ब्रेन मदद करती है। अब जो प्रोटोप्लाज्म है उसके दो पार्ट्स हैं। प्रोटोप्लाज्म के कितने पार्ट्स हैं? दो पार्ट्स हैं। एक है एक्टोप्लाज्म और दूसरा है एंडोप्लाज्म। जो एक्टोप्लाज्म पार्ट है वो आउटर पार्ट है, ठीक है, जो किस फॉर्म में मौजूद होता है? जेल फॉर्म में। और जो एंडोप्लाज्म है वो इनर पार्ट होता है, इनर पार्ट होता है और सोल फॉर्म में होता है, that is it is in the form of solution and this one is in the form of jelly, ठीक है, और ये ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है। प्रोटोप्लाज्म जो है वो उनके दो पार्ट्स हैं, आउटर जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है और इनर जो होता है वो ट्रांसपेरेंट नहीं होता। जो एक्टो है उसे हम आउटर पार्ट, उसे हम एक्टो कहते हैं, और जो इनर पार्ट है उसे हम क्या कहते हैं? एंडोप्लाज्म। जो आउटर होता है वो जेल फॉर्म में होता है, ठीक है, that is in the form of jelly, और जो इनर होता है वो होता है सॉल्ट फॉर्म में, that is in the form of solution. और इनके पास क्या होता है, इनके जो फीट होते हैं वो कौन से होते हैं? Amoeba के जो फीट होते हैं वो फॉल्स फीट होते हैं। कौन से होते हैं? फॉल्स फीट होते हैं, यानी कि वो परमानेंट फीट नहीं होते जिससे ये मूवमेंट करे, वो फॉल्स फीट है। सम टाइम वो कौन सी शेप इख्तियार करता है और सम टाइम वो, अ, कौन सी शेप इख्तियार करता है, ठीक है। इससे हमें बताया था पहले कि इनकी शेप जो है वो कौन सी है, इरेगुलर शेप है। ये जो इरेगुलर शेप है that is due to the false feet, जिनको हम क्या कहते हैं, सोडोपोडिया, ठीक है। इनके जो फीट होते हैं वो फॉल्स होते हैं, यानी उनको उनकी जो मूवमेंट की, अ, जैसे मूवमेंट होती है वैसे ही इनकी फीट की जो है वो शेप्स होती है, ठीक है। ये था salient features of the Amoeba. जो नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास unicellular organism की वो है Volvox, जो कि unicellular organism तो है लेकिन कौन सा unicellular organism है, कॉलोनियल फॉर्म में जो मिलता है ज़्यादातर जो है इनकी, आ, इनको कैसे ऑब्जर्व किया गया है in the form of colony. अब Volvox की अगर हम सबसे पहले टेक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन देखते हैं, टेक्सोनॉमिक लेवल देखते हैं, तो इसका जो जीनस है वो कौन सा है, क्लोरोफाइटा, क्लोरोफाइट ग्रीन एल्जी, ठीक है। और जो फैमिली है वो कौन सी है, फैमिली है वॉल्वोकेशिएसी, ठीक है। और हिस्ट्री क्या है इसकी, देखिए टेक्सोनॉमिकली जो जीनस है, जिस जीनस में ये रखा गया है, स्पेशी कौन सी है? स्पेशी है Volvox, ठीक है। ये इसकी स्पेशी है इस जीनस की, क्लोरोफाइट ग्रीन एल्जी, और फैमिली जो है वो वोल्वेकेशिएसी है, ठीक है। और जो हिस्ट्री है इनकी वो क्या है, सबसे पहले इनको रिपोर्ट किसने किया था? सबसे पहले जो रिपोर्ट किया था वो किया था सर एंटोन एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक ने। किसने, कब किया था? 1700 में, ठीक है। इसकी हिस्ट्री क्या है कि इसको सबसे पहले रिपोर्ट किया था सर एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक ने, 1700 में इसको रिपोर्ट किया था। और हैबिटाट क्या है इसका, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? Volvox जो है वो मिलते हैं कहाँ? फाउंड इन फ्रेश वाटर। ज़्यादातर ये कहाँ पाए जाते हैं? फ्रेश वाटर में ही पाए जाते हैं। और इन्हीं फ्रेश वाटर में सबसे पहले इनको रिपोर्ट किया था किसने? सर एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक ने 1700 में। अब अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं तो स्ट्रक्चर में जो है वो क्या-क्या मौजूद है? स्ट्रक्चर में जो है वो इनके पास स्फेरिकल शेप है। कौन सी शेप है? इनकी जो शेप है वो स्फेरिकल शेप है, जो मोर देन 50,000 colonies जो है वो में पाए जाते हैं। Occurs in more than 50,000, यानी 50,000 तक की ये मिलके एक Unicellular organisms हैं जो 50,000 तक मिलके colonies बनाते हैं, यानी कि ये 50,000 cell होंगे उसमें, कितने 50,000 से भी ज़्यादा मिलके ये एक अपनी कॉलोनी बनाते हैं। Unicellular organism है जो Volvox, ठीक है। और इनके पास क्या स्ट्रक्चर में मौजूद है? फ्लेजिला मौजूद होते हैं। कितने? 2 फ्लेजिला होते हैं इनके, ठीक है। कितने अक्सा, कितने तादाद में होते हैं? 2 फ्लेजिला होते हैं, जो क्या करते हैं, र-, फोल्ड करते हैं इनको। जैसे ये फोल्डिंग करते हैं तो इनकी बॉडी जो है वो राउंड शेप में हो जाती है। वो बीट करते हैं तो उनकी बॉडी किस फॉर्म में हो जाती है? राउंड फॉर्म में हो जाती है, ठीक है। और इनमें क्या मौजूद है? क्लोरोफिल मौजूद है। जिस तरह प्लांट में क्लोरोफिल मौजूद होता है तो क्लोरोफिल की मदद से प्लांट जो है वो अपने अपना फूड तैयार कर सकता है। इन द सेम वे Volvox जो है एक किस्म की एल्जी है, वो भी क्या करती है, उनके पास क्लोरोफिल मौजूद है तो in the presence of chlorophyll ये क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं फूड।
और किसकी मौजूदगी में? In the presence of sunlight, presence of sunlight, sunlight की मौजूदगी में जो है वो Volvox जो एल्जी है वो सनलाइट की मौजूदगी में क्लोरोफिल को यूज़ करते हुए क्या करते हैं, अपना खाना खुद तैयार करते हैं। और मज़े वाली बात यह है कि ये टॉक्सिक नहीं है। क्यों टॉक्सिक नहीं है ह्यूमन के लिए? क्योंकि they do not produce any, they do not produce any toxic material, तो ये हार्मफुल नहीं होती ह्यूमन बींग्स के लिए, ठीक है। ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक्स।